जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Amnurite पाँच एम जी पंद्रह सौ एम सी जी टैबलेट न्यूरोपैथिक दर्द का इलाज करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का मिश्रण है। यह क्षतिग्रस्त नसों की मरम्मत करने के लिए तंत्रिका फाइबर की सुरक्षा करके काम करता है। इस तरह यह दर्द की संवेदना से असरदार ढंग से से राहत देता है और मूड को भी बेहतर बनाता है। Amnurite पाँच एम जी पंद्रह सौ एम सी जी टैबलेट खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है। हालांकि इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। अगर आप इस दवा की कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले लें। चाहे आप बेहतर महसूस करें तो भी इलाज का पूरा कोर्स खत्म करें। यह आवश्यक है कि दवा को अचानक लेना बंद न किया जाए। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में कब्ज, मुंह सूखना, पेशाब करने में कठिनाई, सुस्ती, धुंधली नज़र और हृदय गति बढ़ना शामिल हैं। इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याएं आ सकती हैं, इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है, तब तक ड्राइविंग या मानसिक एकाग्रता की आवश्यकता वाली कोई भी गतिविधि न करें। हालांकि ये अस्थायी हैं और आमतौर पर अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। अगर ये कम नहीं होते हैं या आपको परेशान करते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। आपको Amnurite पाँच एम जी पंद्रह सौ एम सी जी टैबलेट लेते समय शराब के सेवन से बचना चाहिए, क्योंकि इससे कुछ साइड इफ़ेक्ट अधिक हो सकते हैं। इस दवा से वजन भी बढ़ सकता है, इसलिए स्वस्थ संतुलित आहार खाएं, उच्च कैलोरी वाले खाद्य पदार्थ खाने से बचें और नियमित रूप से व्यायाम करें। अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है, आप में नए या बिगड़ते जा रहे अवसाद या आत्मघाती विचार या व्यवहार के लक्षण दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।